Hello dear students, today we will learn what is BODMAS. हमारी मैथ्स की बुक्स में कई बार सम्स आते हैं जिसमें बहुत सारे साइंस दिए होते हैं। आइए मैं एक एग्जांपल बताती हूँ आपको। लुक एट this सम। इसमें डिवाइड भी है, प्लस भी है, मल्टीप्लाई भी है, माइनस भी है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है? तो बच्चे कैसे करते हैं सीक्वेंस में। पहले इन दो को पकड़ा, thirty divided by six is five, बाकी जो बच गया हमने लिख दिया। फिर इन दो को पकड़ा, फाइव प्लस एट आगे थर्टीन। फिर इन दो को पकड़ लिया, थर्टीन थ्री ज़ार थर्टी नाइन। फिर इन दो को कर दिया ट्वेंटी नाइन। बट जब बुक में देखोगे आंसर आपका नाइनटीन आता है। तो मैंने गलती कहाँ पर की? मेरी तो सारी कैलकुलेशंस ठीक थी, सारा मैंने स्टेप बाय स्टेप किया, फिर भी मेरा सम रॉन्ग हो गया। तो ऐसे सम्स जिसमें हमारे पास बहुत सारे साइंस इकट्ठे आ जाते हैं, उनको करने के लिए हम क्या फॉलो करते हैं? BODMAS. तो आइए बताती हूँ BODMAS क्या है। BODMAS, B stands for bracket, O for of, D for divide, M for multiply, A for add, S for subtract. कई बार दिमाग में आता है इसको लर्न कैसे करना है, ये BODMAS है कि बॉमडास है, तो इसको लर्न करने का बहुत ही इजी वे है। देखिए, B for bags of dear mummy and sister. आप इस लाइन को लर्न कर लीजिए, आपको BODMAS लर्न हो गया। What is that? Bags of dear mummy and sister. अब BODMAS क्या, ब्रैकेट क्या कहती है? BODMAS कहता है कि सम्स में अगर ब्रैकेट है तो सबसे पहले हम ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, बट ब्रैकेट भी हमारे पास ये तीन तरह की है। तो पहले ये ब्रैकेट सॉल्व होगी, फिर ये, फिर ये। ऑफ का मतलब होता है टाइम्स यानी मल्टीप्लाई, ऑपरेशन है ये ऑफ। डिवाइड आपको पता है ये साइन, मल्टीप्लाई का ये साइन, ऐड का ये साइन और सब्ट्रैक्ट का ये साइन। अब जो आज तक आपने नहीं पढ़ा होगा वो चीज़ मैं आपको बता रही हूँ इन ब्रैकेट्स के नेम। इन ब्रैकेट्स के नेम 99.9% बच्चों को और इवन टीचर्स को भी कई बार नहीं पता चलता कि इनके नेम्स क्या हैं। तो मैं आज आपको ये नेम्स बताऊंगी, इनके नेम्स क्या हैं। ये देखिए, इस ब्रैकेट को बोलते हैं पैरेंथेसिस यानी राउंड ब्रैकेट। राउंड ब्रैकेट क्यों? ये देखिए, ये सर्कल है। अगर मैं सर्कल को बीच में से ऐसे वर्टिकली काट दूं तो ये दो ब्रैकेट्स बन जाती हैं। ये ओपनिंग है, ये क्लोजिंग है। इसको बोलते हैं पैरेंथेसिस यानी राउंड ब्रैकेट। ये देखिए, इनको बोलते हैं ब्रेसेस। जैसे कई बार हमारे दांतों की बनावट में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है तो डेंटिस्ट हमें एडवाइस करते हैं ना कि ब्रेसेस लगा लो, तो ये ब्रेसेस की तरह दिखती हैं। इस ब्रैकेट को बोलते हैं स्क्वायर ब्रैकेट, क्योंकि जब एक स्क्वायर को मैं वर्टिकली कट करूंगी तो ये ब्रैकेट बनेगी। तो कुछ बच्चे क्या बोलते हैं, स्मॉल ब्रैकेट, करली ब्रैकेट और बिग ब्रैकेट, पर नहीं, आप इनका सही नेम बोलेंगे it is round bracket, it is braces and it is square bracket. और राउंड ब्रैकेट का एक्चुअली नेम क्या है, पैरेंथेसिस। अब जो कॉमन मिस्टेक बच्चे करते हैं, ब्रेसेस को वो ऐसे ऐसे, नो what is this, ये तो आप कर्व्ड लाइंस बना रहे हो। ब्रेसेस को कैसे आपने बनाना है, ये देखिए ऐसे, ये पीछे को गए और ऐसे, ये देखिए ये पीछे को गए और ऐसे। ब्रेसेस बिल्कुल ब्रेसेस की तरह, ये सेंटर में से इसका एज शार्प होना चाहिए। तो अब जो हमने सम किया था, अब हम उसको दोबारा से करेंगे BODMAS के तरीके से। हम रफ में B O D M A S, bags of dear mummy and sister. अब यहाँ ब्रैकेट तो है नहीं, तो बी का वर्क खत्म हो गया। ऑफ भी कहीं नहीं लिखा हुआ, मेरा ये भी वर्क खत्म हो गया। Now it is D, divide. यहाँ पर डिवाइड ये है, थर्टी डिवाइडेड बाय सिक्स कितना आता है, फाइव। बाकी अभी मैंने वैसे ही लिख दिया। Now it is M, multiply. ये देखिए मल्टीप्लाई किन दो नंबर के बीच है, एट इंटू थ्री, यानी एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब आया ए स्टैंड्स फॉर ऐड यानी प्लस। ये देखिए ट्वेंटी फोर और फाइव हो गए ट्वेंटी नाइन। और लास्ट में आ गया सब्ट्रैक्ट यानी माइनस, तो कितने आ गए नाइनटीन। देखिए सम वही है, पर पहले जब मैंने सीक्वेंस में इसको किया था तो ट्वेंटी नाइन आंसर आ रहा था। अब जब मैंने BODMAS लगाया तो मेरे पास आंसर आ रहा है नाइनटीन। तो जब हमारे पास ना तो कोई ब्रैकेट होती है ना ऑपरेशन ऑफ होता है, तो हम सिर्फ इसको बोल देते हैं डी मास।
पर आप लर्न कैसे करोगे? Bags of dear mummy and sister. आइए अब हम सम्स करते हैं। फर्स्ट सम ये हमें दिया है, आप देख रहे हैं यहाँ डिवाइड है, माइनस है, प्लस है और तीनों ब्रैकेट्स हैं, राउंड ब्रैकेट भी है, करली भी है और स्क्वायर भी है। तो मुझे पता है पहले मैंने राउंड को सॉल्व करना है, फिर करली को, फिर स्क्वायर को, फिर ओ फॉर ऑपरेशन या ऑफ, पर यहाँ कोई ऑपरेशन नहीं है तो ये काम मेरा ख़त्म होता है। फिर डिवाइड को, फिर मल्टीप्लाई को, फिर ऐड को, फिर सब्ट्रैक्ट को। तो आइए ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। ये है राउंड ब्रैकेट में क्या है, थर्टीन माइनस नाइन। तो पहला जो दिया है वो एज it is हम लिखेंगे। ये देखिए, अब देखिए थर्टीन में से नाइन गए तो कितने बचते हैं, फोर। लीजिए मैंने राउंड ब्रैकेट को फिनिश कर दिया, सॉल्व कर दिया। अब राउंड के बाद बारी आती है करली की। करली में क्या है, फिफ्टीन प्लस फोर, तो कितने हो गए, नाइनटीन। अब किसकी बारी, स्क्वायर की। फोर्टी में से नाइनटीन गए तो कितने आते हैं, ट्वेंटी वन। ये भी खत्म। अब एक ही साइन बचा है, that is divide. Eighty four को करना है ट्वेंटी वन से। वैसे मुझे तो पता है twenty one four ज़ार एटी फोर, पर फिर भी अगर आप मल्टीप्लाई करके देखना चाहते हो, four one is four, four two ज़ार एट, तो आंसर आएगा आपका फोर। तो this was the sum with BODMAS. आइए नेक्स्ट करते हैं। देखने में देखो कितना बिग सम लग रहा है, but it is very easy to solve. Same BODMAS, no off is here, ये काम खत्म। Bracket, yes there are brackets, सिर्फ यहाँ पर दो ही ब्रैकेट्स हैं, राउंड और करली। यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट का वर्क नहीं होगा। D for divide, multiply, add, subtract. चलिए ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। Three thousand nine hundred eighty two multiply, ये मैंने करली ब्रैकेट, माइनस नाइन्टी को जब मैंने टू से डिवाइड किया, ये राउंड ब्रैकेट के अंदर है, तो कितना आता है, फोर्टी फाइव। अब three thousand nine hundred eighty two, अब मैंने करली को सॉल्व करना है। फोर्टी फाइव में से फोर्टी फाइव गए, that is zero, and any number which is multiplied by zero gives zero. Now one more sum, same मैंने यहाँ पर BODMAS लिख दिया, ये मेरी ब्रैकेट्स, O for of नहीं है यहाँ पर, इसका ख़त्म हो गया काम। ये डिवाइड, ये मल्टीप्लाई, ये ऐड और ये सब्ट्रैक्ट। तो मैंने ऐसे ही लिखा 80 प्लस स्क्वेयर ब्रैकेट में 20 मल्टीप्लाई करली ब्रैकेट 15 माइनस 8 को जब मैंने 4 से डिवाइड किया तो आ गया मेरे पास 2। फिर से 80 प्लस 20 इंटू 15 में से 2 गए, क्योंकि ये करली ब्रैकेट में है तो अब मुझे करली को सॉल्व करना है। 15 में से 2 गए 13। अब करली के बाद बारी आई स्क्वायर ब्रैकेट की, 80 प्लस 13 ट्वेंटी ज़ार। पहले मैं 13 टू ज़ार देखूं तो 26 होता है और आगे मेरा लग गया एक ज़ीरो। Now square bracket का काम भी ओवर हो गया। अब 260 में मैं जब 80 प्लस करूंगी तो मेरे पास आ जाएगा 340। One more same BODMAS. Of is not here, तो इसका ये ख़त्म। ब्रैकेट्स, you know that कि फर्स्ट प्लेस किसका है, राउंड का, फिर करली का, फिर स्क्वायर का। ये इनके मैंने साइंस डाल दिए। नाउ 126 डिवाइडेड, ये स्क्वायर ब्रैकेट में ऐसे ही, ये करली ब्रैकेट में भी ऐसे, माइनस फोर थ्री जार कितने हो गए 12। ये करली बंद, ये स्क्वायर भी बंद। 126 डिवाइडेड ये 24 माइनस, अब मैंने करली को सॉल्व करना है, 15 में से 12 गए 3, करली का भी ख़त्म कर दिया हमने। अब 24 में से 3 गए तो आगे 21। अब स्क्वायर ब्रैकेट भी ख़त्म। अब मुझे 21 से 126 को डिवाइड करना है, तो मुझे पता है सिक्स वन ज़ार सिक्स, तो ये डिवाइड किससे होता है, answer is 6। Now dear students, इस सम में देखिए आपके पास ऑफ भी है, ब्रैकेट्स भी हैं, तो हमें पता है BODMAS means bracket, off, divide, multiply, add and subtract. And the easy way is to learn bags of dear mommy and sister. तो let's start with brackets. तो पहले मैंने लिखा 5 ऑफ 7 माइनस, ये करली ब्रैकेट यानी ब्रेसेस, 2 इंटू, अब मैं पहले राउंड ब्रैकेट को सॉल्व करूंगी, 4 divided by 4, it gives you 1। Now 5 of 7 ये देखिए टू वन जार कितने हो गए? टू और करली ब्रैकेट का वर्क भी मैंने ख़त्म कर दिया। अब ब्रैकेट तो ख़त्म हो गई, उसके बाद क्या है? Of five of seven of का मतलब होता है टाइम्स यानी मल्टीप्लाई तो फाइव इंटू सेवन कितने हो गए? थर्टी फाइव और थर्टी फाइव में से टू माइनस किए तो आ गए थर्टी थ्री मैं अब लास्ट में आपको बता दूँ, इस ब्रैकेट को जब सम सॉल्व करते हुए आपने बोलना है तो बोलते हुए आपने कहना है राउंड ब्रैकेट पर मैथमेटिकल लैंग्वेज में इसका क्या नाम है? पैरेंथेसिस जब आपने ये देखिए कैसे बनानी है, इस ब्रैकेट को सम्स में सॉल्व करते हुए बोलना है तो इसको बोलते हैं करली ब्रैकेट। पर मैथमेटिकल लैंग्वेज में इसका क्या नेम है? ब्रेसेस। और इसको हम हमेशा बोलेंगे स्क्वायर ब्रैकेट। कभी भी आपने स्मॉल ब्रैकेट, बिग ब्रैकेट नहीं बोलना। It is round bracket, curly bracket and square bracket. Thank you.